गुड इवनिंग यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं मेरे सारे फ्रेंड्स? I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और ठंड के मज़े ले रहे होंगे अपने घरों में। तो गाइज़ अभी जो है ना शाम के साढ़े पाँच बज चुके थे, चाय वगैरह सब हो चुकी थी मेरी, तो मैंने सोचा आपको जो है ना बाहर का थोड़ा सा व्यू दिखा देती हूँ। साढ़े पाँच बजे से ही जो है ना फोग आना फिर से स्टार्ट हो गया था, आपको दिखाई दे रहा होगा थोड़ा धुंधला धुंधला, कैमरे में थोड़ा क्लियर नज़र आ रहा है, बट अगर मैं वैसे देख रही थी ना तो काफ़ी ज़्यादा फोग दिखाई दे रहा था। और एक बात और, आज की वीडियो ना थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, तो प्लीज़ अपनी चाय या जो कुछ भी है ना, खाना वगैरह अगर आप खा रहे हैं, चाय पी रहे हैं, तो आराम से बैठकर जो है ना मेरे व्लॉग को एंजॉय कीजिएगा। मैं आपके साथ लास्ट में जो है मटर पनीर की सब्ज़ी की रेसिपी भी शेयर करूँगी और भी बहुत कुछ आपको जो है ना इस व्लॉग में देखने के लिए मिलेगा। तो ये व्लॉग मेरा शाम से स्टार्ट हुआ था और कल जो है आफ्टरनून तक मैं इसको जो है कंटिन्यू करूँगी, तो व्लॉग को जो है ना अच्छे से देखेगा। और अगर आप चाहें तो आप ना मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा Instagram का जो हैंडल है वो यही मेरे चैनल के नेम से ही है, Beautytale, तो आप वहाँ जाकर भी जो है ना मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो बस आ, मैंने बताया ना कि चाय वगैरह हो गई थी, तो बस चाय के बर्तन थे ना वो सब मैं यहाँ पर जो है ना क्लीन कर रही थी। तो आ, मैं जब मतलब यूटेंसिल को उससे सोप से क्लीन कर रही थी ना, तब मुझे ध्यान ही नहीं रहा कि मैं एप्रन पहन लूँ। वैसे भी जब मतलब पानी से वॉश करते हैं ना यूटेंसिल, तभी जो है ना ज़्यादा छींटें आती हैं अपने ऊपर, तो मैंने तो तब जो है एप्रन पहन लिया था जिससे कि मेरे जो कपड़े हैं ना वो गंदे ना हों। तो यहाँ पर बस चाय वगैरह के जो बर्तन थे वो सब वॉश हो चुके हैं। और आज पता Sunday का दिन है ये, मैं आपको बता दूँ तो दोपहर में ना मैंने आपसे लास्ट व्लॉग में शेयर किया था, हमने खाना जो है बाहर से मंगाया था, मेरा बाहर का कुछ खाने का मन कर रहा था, तो इसलिए दोपहर के बर्तन भी ज़्यादा नहीं थे, सिर्फ दो थालियाँ थी। तो मैंने तब तो वो क्लीन नहीं की थी क्योंकि खाना थोड़ा लेट भी आया था, हमें खाना खाता खाते जो है दो ढाई बज चुके थे। तो वो बर्तन थे और बस जो चाय के होते हैं ना शाम के, वो बर्तन थे, तो मैंने बस उन सबको जो है ना क्लीन कर दिया है। और आज क्या हुआ था, क्योंकि सुबह में ना बहुत ज़्यादा ठंड थी, मतलब ऐसा लगा था बिल्कुल कि धूप निकलेगी ही नहीं। और अभी क्या होता है, मतलब मेरा जो घर है ना वो जिस साइड है, मतलब जिस फेस में पड़ता है, जब धूप निकलती है मोस्टली दो बजे के बाद, तो जब धूप निकलती है ना तो वो फिर हमारे फ्लैट के दूसरे साइड चली जाती है, तो इसलिए मतलब कपड़ों को बिल्कुल धूप दिखाने का मौका ही नहीं मिलता है। तो आज मैंने मॉर्निंग में कपड़े वॉश नहीं किए थे, तो मैंने सोचा चलो अब वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि वैसे भी स्टैंड पर ही डालने हैं, तो स्टैंड बाहर तो रखती नहीं हूँ मैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा ओस फोग वगैरह होती है ना। तो फिर मैं सोचा चलो जब स्टैंड पर ही डालने हैं, अंदर ही रहते हैं, तो अभी वॉश कर लेती हूँ। तो मैंने क्या किया है, मशीन चला दी थी और साथ ही जो है गीज़र में से मैंने तीन से चार ये भगोने जो है पानी डाल दिया था। ज़्यादा कुछ जो है अंतर तो नहीं पड़ा था, बट ये था कि जो पानी बिल्कुल चिल्ड था ना वो थोड़ा सा नॉर्मल हो गया था। तो ज़्यादा चिल्ड पानी में भी ना कपड़े क्लीन नहीं होते हैं, तो इसलिए मैंने जो है आज भगोना से जो है ना गीज़र से पानी लेकर इसमें डाल दिया था।
और अभी बस मैं जा रही थी कपड़े फ़ोल्ड करने, जो परसों के कपड़े सूखे थे उनको फ़ोल्ड करने। फिर मैंने देखा कि चलो देखते चलती हूँ कि आज बनाना क्या है। तो देखा तो फ्रिज में ना आ, पता नहीं कब के जो ऑरेंज होते हैं ना वो रखे थे और वो सारे ख़राब हो चुके थे। मतलब मेरे घर में ना ऐसा ही होता है, फ्रूट्स आ जाते हैं और फिर मतलब खाने में हम सब इतने आलसी हैं ना, मेरे हस्बैंड भी मैं भी, अगर मतलब उनके हाथ में दे दो तो खा लेते हैं, नहीं तो ये नहीं कि जैसे बहुत से होते हैं ना कि खुद से चीज़ें उठाकर खा ली। तो तीन से चार जो ऑरेंजेस थे वो ख़राब हो चुके थे तो मैंने वो फेंके। और फिर बस खाने वाने का प्लान जो था वो आ, मैंने सोचा कि देखते हैं क्या बनाते हैं, अभी तक तो कुछ नहीं सोचा था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो आ गई थी मैं कपड़े फ़ोल्ड करने और कपड़े जब तक मैंने फ़ोल्ड किए मेरे जो मतलब वॉशिंग मशीन में कपड़े लगाए थे वो भी वॉश हो चुके थे। तो आ, मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया था ना कि मैंने अपना स्टैंड ये पूजा वाले रूम में रख दिया था, आ, क्योंकि बाहर जो है ना डुग्गू वगैरह खेलता रहता है तो फिर उसे डिस्टर्ब होता है, वो बार बार मुझे कहता है मम्मी इसको यहाँ से हटा दो, तो इसलिए मैंने ये पूजा वाले रूम में रख दिया था। तो यहीं पर जो है ना मैं ये जो वॉश किए हुए कपड़े हैं वो डाल रही हूँ। और देखिए मैंने दीपक भी जला दिया था इस टाइम तक, तो शाम की जो पूजा वगैरह सब हो चुकी थी। और मतलब जो <coughs> सॉरी जो कॉटन के कपड़े होते हैं ना विंटर में, वो तो मतलब सूखने में तीन से चार दिन लेते हैं, पता नहीं मतलब उन्हें कितना भी मशीन में सुखा कर डाल दो बट वो तीन से चार दिन से पहले जो है ना सूखते ही नहीं हैं। जो वुलन होते हैं ना वो तो एकदम सूख जाते हैं अगले दिन ही, बट जो कॉटन के कपड़े होते हैं ना उनको सुखाने में थोड़ी दिक्कत होती है। और देखिए अभी टाइम था शाम के सात बजे का और देखिए कितना ज़्यादा फोग हो गया था, लेकिन जो चांद था ना वो बिल्कुल पूरा निकल रहा था, इतना सुंदर लग रहा था ना। और देखिए पूरा जो गांव है पास में इतना ज़्यादा चमक रहा था। तो मैं अपना यहाँ पर जो है ना टावल लेने आई थी, क्योंकि अगर ये ऐसे ही छोड़ दिया ना तो सुबह तक ये मुझे जो है बिल्कुल भीगा हुआ नज़र आएगा। और ये है नेक्स्ट मॉर्निंग यानी मंडे मॉर्निंग। तो देखिए कितना ज़्यादा फोग है, मतलब जो पास की बिल्डिंग है ना वो भी सही से दिखाई नहीं दे रही थी। तो ठंड तो मतलब सोचते हैं कि चलो कल थोड़ा सा राहत मिलेगी, बट डेली जो है ना ठंड बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती ही जा रही है। पता नहीं ये टेम्परेचर कहाँ जाकर रुकेगा। और दिल्ली में तो मतलब दो डिग्री तक टेम्परेचर गया है, इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है। तो यहाँ पर बस मैं सुबह के नाश्ते की तैयारी कर रही थी और मेरे हाथ इतने ज़्यादा ठंडे हो रहे थे ना, तो हस्बैंड आए थे, मैं उनको लगा कर दिखा रही थी कि देखो कितने ज़्यादा ठंडे हो रहे हैं। तो यहाँ पर बस नाश्ते की तैयारी हो रही थी और नाश्ते में बन रहा है आज पोहा। और पता नहीं क्यों जब भी मैं वॉइस ओवर करती हूँ मुझे वैसे खांसी बिल्कुल भी नहीं है। I think जो मतलब कंटिन्यूसली बोलते रहते हैं ना उसकी वजह से शायद गले में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि अभी तबीयत मतलब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं हुई है, इस वजह से शायद मुझे बीच बीच में खांसी आ जाती है।
तो यहाँ पर देखिए बस यहाँ पर तैयारी हो रही है पोहा बनने की। तो मैं जो है ना आपसे जो है ना पहले भी शेयर किया है, हमारे यहाँ पोहा जो है बहुत सिंपल तरीके से बनता है। तो मैं यहाँ पर बस पोहे के लिए प्याज कट करी थी और ये प्याज इतनी ज़्यादा मतलब तेज़ थी ना कि आंखों में आंसू आ रहे थे इसे कट करते हुए। और पोहा मैंने भिगो कर छोड़ दिया था। तो बस सिंपल तरीके से जो है पोहा बनता है, प्याज वगैरह जाती है बस। मैं मटर या आलू कुछ नहीं डालती हूँ पोहे में, क्योंकि मेरी फैमिली में कोई भी उस तरह का पोहा पसंद नहीं करता है। तो अभी मैं आई थी अपनी बालकनी में आ, करी पत्ते की लीव्स लेने और देखिए अगर आपको दिखाई दे रहा हो मतलब जो बालकनी का फर्श है ना वो बिल्कुल ऐसे हो रहा था जैसे कि बारिश हुई है, बिल्कुल भीगा हुआ था। तो वही मैं आपको दिखा रही थी, इतनी ज़्यादा जो है फोग, इतनी ज़्यादा ओस यहाँ पर पड़ रही है। तो बस करी की, करी पत्ते की लीव्स मैं लेकर आ गई थी, इनको वॉश करके अब जो है मैं अपना जो है नाश्ता बनाना तैयार करूँगी। और पोहे की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि पहले भी मैं कर चुकी हूँ कई बार। तो बहुत सिंपल तरीके से जो है ना मैं पोहा बनाती हूँ। बहुत इसमें बस तेल में राई डाली, करी पत्ता डाला, प्याज डाली और हल्दी डालकर बस पोहा ऐड कर देती हूँ, चीनी डालती हूँ और नींबू एंड नमक एंड मतलब बनने के बाद <laughs> ये देखिए मूंगफली के दाने डाल दिए हैं। तो देखिए मैंने सब कुछ ही बता दिया आपको। और दूसरी साइड बन रही थी चाय और ये है हमारा आज का नाश्ता सुबह का पोहा एंड गर्मा गर्म चाय।
ठंड में फेंक दो। उसके ना हाथ ठंडे पै।
तो चाय वगैरह हो गई थी, नाश्ता हो गया था, किचन का भी जो है ना सारे काम हो गए थे। अभी मैं सीधा आई थी बेडरूम में और ये होता है सुबह सुबह जब मैं एक बार किचन में लग जाती हूँ ना तो फिर बेडरूम में आना होता नहीं है। तो इसलिए मैं मोस्टली आप देखते होंगे कि मैं जो बेडरूम है ना वो नाश्ता वगैरह क्लीन करने के बाद ही क्लीन करती हूँ, क्योंकि डुग्गू लेट उठता है तो इसलिए जो है ना बेडरूम भी थोड़ा लेट ही क्लीन होता है। और वैसे भी जब एक बार किचन में चले जाते हैं तो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जब एक जगह पर आप हो ना तो पहले उस प्लेस के जो है सारे काम ख़त्म कर लो। तो इसलिए जो है मेरा बेडरूम मोस्टली <coughs> बाद में ही क्लीन होता है। तो अभी जो है ना मुझे बेडशीट चेंज करनी थी, बट इतना मतलब ठंडा मौसम है, धूप निकल नहीं, तो मैं सिर्फ इस डर से नहीं धुल रही हूँ कि अगर मैंने धुलने के लिए डाल दी और बेडशीट नहीं सूखी तो फिर मतलब थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। भले से दो बेडशीट हैं बट फिर मैंने सोचा चलो एक दो दिन और ना इसको ऐसे ही डले रहने देती हूँ, फिर इसको एक दो दिन के बाद वॉश करने के लिए डाल दूँगी। I hope कि एक दो दिन में वेदर थोड़ा सा ठीक हो जाए, थोड़ी सी धूप वगैरह निकलनी स्टार्ट हो जाए। तो बस अभी जो है बेडरूम वगैरह सबको मैं क्लीन करने पर लगी हूँ, ब्लैंकेट वगैरह जो है अच्छे से डाल दूँगी बेड पर। और उसके बाद जो है मैं अपने लिविंग रूम की साइड जाऊँगी थोड़ी सी क्लीनिंग करने। पोहा खाया था ना तो पोहा ना बिखर ही जाता है, चाहे आप कितना भी उससे खाइए। तो बस वही सब मैं यहाँ पर क्लीन कर रही हूँ। और आज मुझे जो है डस्टिंग करनी थी बेडरूम की। बेडरूम की डस्टिंग किए हुए मुझे तीन से चार दिन हो गए हैं। और जैसा कि मैंने आपके साथ शेयर भी किया है अपने व्लॉग्स में कि अभी जो ये इतनी कड़कड़ाती ठंड है ना, तो इसमें मैंने रूटीन बना रखा है कि मुझे एक दिन एक साइड की डस्टिंग करनी है, एक दिन एक साइड की। तो आज बेडरूम का नंबर था। बेडरूम की जो है मैंने सारे जो भी फर्नीचर है मेरे बेडरूम में उसको सबको क्लीन कर रही हूँ मैं। साथ ही साथ जो कबर्ड है ना, तो कबर्ड को भी अंदर से ना मैं एक बार कपड़े से जो है क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि मतलब थोड़ी बहुत धूल जो है ना कहीं ना कहीं से कबर्ड में भी आ ही जाती है। तो सारी क्लीनिंग हो गई थी, डस्टिंग वगैरह। उसके बाद मैं शावर लेने चली गई थी और आकर मैंने फ्रूट्स वगैरह खाए थे डुग्गू ने, मैंने, सबने। और फिर बस प्लानिंग हो रही थी कि घर में क्या बने। तो हस्बैंड ना कल मैं कल या परसों बाहर गए थे मार्केट, तो वहाँ से काफ़ी सारा पनीर वो लेकर आए थे। तो फिर मैं सोचा चलो पनीर की ही कुछ रेसिपी बना लेती हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर ना मटर पनीर की जो है तैयारी कर रही हूँ। और इसकी जो मेरे व्यूवर हैं मतलब वो कहते हैं कि दीदी आप अपनी रेसिपी फुल शेयर क्या कीजिए। तो मैंने सोचा चलो फुल शेयर कर देती हूँ। तो मैं यहाँ पर मटर पनीर बना रही हूँ। और गाइज़ आपको यकीन नहीं होगा, मेरी शादी को इतने दिन हो गए हैं, मैं फ़र्स्ट टाइम अपने घर में जो है मटर पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ। क्योंकि मटर पनीर की सब्ज़ी ना तो मुझे ज़्यादा पसंद है और ना ही मेरे हस्बैंड को। बट वो परसों खुद ही बोल रहे थे कि मटर पनीर बनाएंगे, तो फिर मैं सोचा चलो आज मटर पनीर की सब्ज़ी है ट्राई करके देखते हैं। मैं कहीं शादी वगैरह में, कहीं दावत में भी जैसे होती है, मैं कभी भी जो है मटर पनीर नहीं खाती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है इतना अदर पनीर जो होते हैं उनके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी तैयारी कर ली है। सारी जो सब्जियाँ ना वो रफली चॉप की है, जैसे टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन वगैरह, ये सब ना मैंने रफली मतलब मोटे मोटे चॉप किए हैं, क्योंकि इनको थोड़ा सा जो है फ्राई सा करना है, मुझे सॉफ्ट करना है। और उसके साथ ही मैं यहाँ पर पनीर के क्यूब्स भी कट कर रही हूँ। आप चाहें तो पनीर के क्यूब्स ना बिना फ्राई करे भी डाल सकते हैं, बट मैं जो है ना फ्राई करके डालूँगी, उससे थोड़ा सा टेस्ट अच्छा लगता है और पनीर जो है ना सोगी सोगी नहीं होता है। तो देखिए दूसरी साइड ना मैंने मटर बॉईल होने के लिए रख दी थी। ज़्यादा नहीं, इनको एक या दो मिनट के लिए बॉईल करना है, ये ठीक हो जाती हैं। तो बस बॉईल हो गई थी, मैंने गैस ऑफ कर दी है। साथ ही यहाँ पर जो है ना पनीर को मैं फ्राई करने लगी हूँ। और पनीर को फ्राई करने में ना स्टार्टिंग में काफ़ी टाइम लगा, क्योंकि इसमें जो पानी होता है ना वो सारा सोक होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो देखिए पनीर दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गया था, मैं इसको निकाल लूँगी। और इसमें ना थोड़ा सा ऑयल बच गया था, तो इसी ऑयल में मेरी जो सब्जियाँ थी जैसे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन वगैरह, इन सबको और काजू वगैरह सब मैंने एक साथ डाल दिए थे। और इन सबको जो है ना मैं थोड़ी देर दो एक से दो मिनट ऐसे ही पकने दूँगी।
साथ में मैंने इसमें डाला है दो लौंग और तीन से चार काली मिर्च, साथ ही एक टुकड़ा मैंने डाला है दालचीनी का। और बस इन सबको मिक्स करके मैं ढक्कन ढक के इनको दो मिनट के लिए पकने दूंगी। तो देखिए दो मिनट बाद ना थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई थी सारी सब्जियां, तो मैंने इनको जो है अलग रख दिया है। इनको ठंडा करके जो है मुझे मिक्सी में पीसना है। तब तक मैं यहाँ पर, मैंने आपके साथ पहले भी बताया था ना, खोया बनाया था, तो मुझे आज लड्डू बनाने थे। उस दिन से मुझे टाइम नहीं लगा था लड्डू बनाने का, तिल वाले लड्डू। तो जब लड्डू बनाते हैं ना तो जो खोया होता है ना वो थोड़ा एक्स्ट्रा मतलब उसको भुना जाता है, तो मैं बस वही कर रही हूँ यहाँ पर। इस टाइम पर मैं इसलिए कर रही थी क्योंकि मतलब जब तक मैं खाना वगैरह खाऊंगी, सारा काम ख़त्म होगा, ये जो खोया है ना वो ठंडा हो जाएगा, तो लड्डू जो है ना आसानी से बन जाएंगे। तो मैंने जो है सारे खोए को इस पैन में डाल लिया है। और हाँ, इस पैन को लेकर भी ना काफ़ी कमेंट आते हैं मेरे वीडियो पर कि दीदी आपने ये कहाँ से लिया। तो ये मैंने लिया था अमेज़न से, मुझे लिए हुए दो से तीन साल हो गए हैं, I think ज़्यादा ही हो गए हैं, हाँ। और ये विनोद ब्रांड का है, तो काफ़ी अच्छा निकला है। इसमें ना सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है, इस पैन में ना आप ऑमलेट भी बना सकते हैं काफ़ी अच्छे। थोड़े सा मतलब ऑयल एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा, बट आसानी से बन जाता है। और देखिए मेरा जो खोया था ना वो अच्छे से भुन चुका है। इसको मैं एक साइड कर लूँगी और जब तक खोया भुना तब तक जो मेरे ये थे मसाला वो भी जो है ठंडा हो चुका था। अब मैं इसको जो है मिक्सी के जार में डालकर इसको पीस लूँगी और पीसने के बाद जो है ना फिर हम अपनी सब्जी बनाने की तरफ चलेंगे। तो इसको पीसने में मतलब ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि सारी चीज़ें ही सॉफ्ट हो चुकी होती हैं। थोड़ा सा जिंजर टाइम लेता है पीसने में। और यहाँ पर पता नहीं डुग्गू मुझसे क्या बोलने आया था मुझे, हाँ वो लड्डू की ही बात कर रहा था, उसे ना लड्डू इतने ज़्यादा पसंद है ना। मैंने आज बनाया ना तो वो तीन से चार लड्डू खा चुका था, उसे मतलब मीठा इतना ज़्यादा पसंद है। और मुझसे बोला था कि मम्मी बेसन के लड्डू और बनाना, तो अभी तो ठंड है तो घी बहुत जल्दी जो है ना जम जाता है, तो मैंने उससे कहा जब थोड़ी ठंड कम हो जाएगी ना तब बना के दूंगी। तो बच्चों को जो चीज़ पसंद हो ना वो बनाकर देनी चाहिए क्योंकि बच्चे ना उसे आसानी से खा लेते हैं। तो यहाँ पर बस ग्रेवी भी जो है बन गई थी। अब मैंने उसी पैन में थोड़ा सा तेल डाला है, एक तेज़पत्ता लिया है, एक खड़ी मिर्च और एक हरी इलायची ली है छोटी वाली। और गैस को जो है ना आपको लो रखना है। और उसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है। उसके बाद साथ ही साथ मैं यहाँ पर हल्दी और मिर्च डाल दूँगी। मसाले आपको जलाने नहीं है इसलिए लो फ्लेम ही रखिएगा। और जो ग्रेवी बनी थी ना वो मैंने यहाँ पर डाल दी है, अच्छे से यहाँ पर भून लूँगी। साथ ही जार में भी ना कुछ ग्रेवी लगी रह जाती है तो उसमें पानी डालकर ना आप इसको अच्छे से तीन से चार मिनट पकाइए। देखिए तीन से चार मिनट हो गए थे, मेरी ग्रेवी अच्छे से पककर बिल्कुल रेडी हो चुकी थी। अब मैं इसमें जो है ना थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी, मतलब आपको जितनी जो है ग्रेवी रखनी है, ज़्यादा लिक्विड ही रखनी है या थोड़ी गाढ़ी रखनी है वो आपके ऊपर है। तो यहाँ पर बस पानी डालकर मैं जो है ना इसको दो तीन मिनट के लिए पकने दूंगी। जब इसमें उबाल आ जाएगा उसके बाद जो है ना हमें अपनी जो पनीर है और मटर है वो इसमें ऐड करनी है। तो देखिए यहाँ पर ना ये अच्छे से पक चुका था। अब मैंने इसमें ऐड कर दी है पनीर के क्यूब्स एंड मटर भी। और जब तक जो है मेरी ये पक रही थी ना ग्रेवी, मैंने धनिया भी कट कर लिया था। साथ ही इस टाइम पर मैं यहाँ पर डालूँगी नमक। मैंने पहले बिल्कुल भी नमक नहीं डाला था और बस धनिया डालकर इसको अच्छे से पकाकर फिर से तीन से चार मिनट के लिए हमें पकाना है, जिससे कि जो मसालों का टेस्ट है ना वो पनीर और मटर में भी आ जाए। और साथ ही मैं यहाँ पर जो है ना आटा भी लगा लूँगी। तो पनीर वगैरह बन चुका था, रोटियाँ भी बन चुकी थी, लंच हो चुका था सारा। और आप देख रहे होंगे सब्ज़ी कितनी थोड़ी सी बची है। तो जैसा कि मैं आपको बता रही थी ना कि ये मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है मटर पनीर बनाया था, लेकिन सच में बहुत यम्मी बना था। मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद आया। ये नहीं कि मैं अपनी ही तारीफ़ खुद से कर रही हूँ, हस्बैंड भी बोल रहे थे कि काफ़ी अच्छा बना है। आ, मतलब जैसे मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था तो मुझे भी अच्छा लगा था। तो सारा ही पनीर ख़त्म हो चुका था, बस छोटू सी जो कटोरी थी ना उसमें दो से तीन चम्मच पनीर होगा, बस वो बचा था। और अब जो है ना जिसमें मैं पैन में मैंने खोया भुना था उसको भी जो है ना मैं यहाँ पर जिसमें मुझे लड्डू बनाने हैं उस बर्तन में करके रख दिया है, जिससे कि पैन वगैरह भी सब क्लीन हो जाएगा। और अभी लड्डू बनाने के लिए जो है ना मुझे तिल भी भूनने हैं, तो मैंने सोचा पहले जो है ना गैस वगैरह को अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदी हो रही थी, तेल वगैरह इतना ज़्यादा हो रहा था। क्योंकि जब पनीर वगैरह भूनते हैं ना तो उसके छींटे जो है ना काफ़ी दूर तक जाते हैं, तो इसलिए मैंने डीआईवाई क्लीनर को पहले इस पर स्प्रे किया था, जिससे कि अच्छे से जो चिकनाई है ना वो क्लीन हो जाए। और फिर गर्म पानी में ना अपने इस कपड़े को भिगोकर काफ़ी अच्छे से जो है गैस टाइल्स सब कुछ मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था। तो जब गीले कपड़े से हम वो सॉरी गर्म पानी के कपड़े से साफ़ करते हैं ना तो चिकनाई जल्दी से रिमूव हो जाती है। उसके बाद मैंने बस एक सूखा कपड़ा लिया है और उस बस सारी चीज़ों को सूखे कपड़े से एक एक बार और क्लीन कर लिया था। तो एकदम से जो है ना काउंटर टॉप अच्छे से जो है बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया था। अब मुझे जो है तिल को फ्राई करना था, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक आयरन की कढ़ाई ली है अपनी और इसमें ही मुझे जो है ना तिल फ्राई करने थे। तो यहाँ पर मैंने बस कढ़ाई ली है और ये जो तिल होते हैं ना बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इनको जो है भूनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो मेरे पास जितने तिल थे और भी रखे हैं वो जो है गुड़ वाला तिलकुट बोलते हैं हमारा, वो बनाऊंगी। लड्डू में डालने के लिए मैंने ये सारे तिल भून लिए थे और उनको भूनने में सच में तीन से चार मिनट हार्डली लगे होंगे। और जब ये भुनने लगते हैं ना तो इनमें एक अलग सी ही खुशबू आने लगती है और इनमें से ना थोड़ी सी चटर चटर की आवाज़ आने लगती है, तो आपको पता चल जाता है कि तिल भुनने स्टार्ट हो गए हैं। हल्के से गुलाबी होने तक मैं सिर्फ इनको भूनूंगी, क्योंकि अगर थोड़े से भी मतलब तेज़ मैंने कर दिए तो वो फिर कड़वा सा इफ़ेक्ट आने लगता है, कड़वा सा टेस्ट आने लगता है।
लड्डुओं में। तो बस यहाँ पर ना इन्हें लगातार चलाते जाना है, नहीं तो नीचे के जो तिल है ना वो काले हो जाएंगे, ऊपर के अच्छे से भुनेंगे नहीं। तो मैं बस यहाँ पर ना कंटिन्यूसली इनको चलाते ही जा रही हूँ और साथ ही मैं देख रही हूँ कि खोया जो है ना वो सही से फ्राई हुआ है या नहीं। तो बिल्कुल परफेक्ट लड्डू के लिए फ्राई हुआ था। तिल भुन चुके तो, तो मैंने इनको जो है प्लेट में करके रख दिया ठंडा होने के लिए। साथ ही मुझे इनको पीसना है बाद में, तो मैंने जिसमें मैं अदरक को कूटती हूँ ना वो भी धुल कर रख दिया था कि मैं जब लड्डू बनाना होंगी तब तक वो ड्राई हो जाएगा। उसके बाद मैं गई डुग्गू के पास, तो उसकी मस्ती स्टार्ट हो गई। वो ठंडे ठंडे हाथ जो है ना मेरे चीक्स पर लगा रहा था, तो मैं उसको बस यहाँ वही मना कर रही थी। और चलिए बस चलते हैं इस वीडियो के एंड की तरफ। काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, I hope आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।